थंबनेल पे थोड़ा सा वर्क करता हूँ लाइक मैं एक एक घंटे कभी कभी सोचता हूँ यार ये थंबनेल वर्क करेगा कि नहीं करेगा।
हम्म हम्म।
क्योंकि कंटेंट अगर आपने अच्छा बना दिया तो ये भी ज़रूरी है कि वो कंटेंट को देखने के लिए लोग आए।
सतीश भाई मंथली कितना पैसा कमा लेते हैं? मतलब ऐसे वीडियोस में तो भाई सबकी अर्निंग्स दिखाते हैं कि ये इसने इतना किया, उसकी इंस्पिरेशनल जर्नी, उसकी मोटिवेशनल जर्नी। बट अभी एक्चुअली में सतीश भाई अगर हम आपसे पूछे तो मंथली आप कितना कमा ले रहे हैं? हेलो फ्रेंड्स, आज हमारे चैनल पे हैं, नाम तो आप सब जानते होंगे, satish kushwaha भाई। एक बार फिर से लास्ट वीडियो हमने की थी चार साल पहले, काफी टाइम हो गया यार, सेवनटीन में हमने किया था, पांच साल हो गए, पांच साल बाद फिर से हम सब वीडियो कर रहे हैं और आप सब तो जानते होंगे।
सेवनटीन में किया था हमने।
तो उस टाइम में और आज के टाइम में काफी फर्क है। उस टाइम में आज मैं आपको करोड़पति youtuber से मिला रहा हूँ, तो काफी कुछ अचीव कर लिया है भाई ने और ग्रो कर रहे हैं रैपिडली।
अरे भैया।
आज इंडस्ट्री में हर कोई जानता है। तो आज इनके बारे में ही जानेंगे, जो चीजें जैसे कैमरे पे नहीं शेयर करते हैं, कुछ इनसाइट्स इनकी लाइफ में। हम लास्ट दो दिन से दिल्ली आए हुए हैं भाई, मैंने इस बार पकड़ लिया, मैं बोला इस बार तो मिलेंगे भाई से, वीडियो भी करेंगे। ठीक है गाइस, तो सतीश भाई जो लोग नए हैं, मतलब जो लोग नहीं जानते, वैसे जानते हैं मोस्टली लोग, तो उनके लिए एक क्विक इंट्रोडक्शन हो जाए आपका।
बिल्कुल भाई थैंक यू सो मच और मुझे आज भी याद है कि मैं पुणे आया हुआ था आपके रूम पे, जो फ्लैट पे तो हमने एक वीडियो शूट किया था, एक मेरे चैनल के लिए और एक आपके चैनल के लिए।
बिल्कुल।
तो thank you so much guys मेरा नाम satish kushwaha है और मेरे youtube चैनल का नाम है satish k videos. तो मैं एक ब्लॉगर और youtuber हूँ। पिछले छः सालों से मैं फुल टाइम youtube कर रहा हूँ एंड धीरे धीरे सीखता हूँ, ग्रो करता हूँ और लोगों को भी सिखाता हूँ कि like how they can make money online basically. तो ऑनलाइन जो भी तरीके हैं, जो भी चीज़ें हैं जिससे हम पैसे बना सकते हैं, सस्टेन कर सकते हैं, करियर बना सकते हैं, उन सारी चीज़ों को शेयर करता हूँ।
Online बेसिकली।
केस स्टडीज़ लोगों को मैं बुलाता हूँ, जैसे अमित भाई भी अपने चैनल पे लोगों को बुलाते हैं, तो वैसे मैं भी Interviews के थ्रू इंसाइट शेयर करता हूँ।
बिल्कुल बिल्कुल। अभी भाई के चैनल पे आठ लाख मतलब नौ लाख सब्सक्राइबर होने वाले हैं, दस हजार कम है, मैं देखता रहता हूँ इनसाइट्स।
नौ लाख होने वाले हैं। हाँ। अरे थैंक यू भाई।
और मतलब रैपिडली ग्रोथ तो मतलब बहुत अच्छी है और अच्छे मतलब लोग जानने लग गए हैं भाई को, मतलब पहले भी जानते थे बट अभी मैं जहां जाता हूँ मोस्टली लोग वो जानते रहते हैं कि सतीश कौन है, satish kushwaha कौन है, राइट। तो गाइस अभी आपने भाई के बारे में तो जान लिया थोड़ा बहुत, अभी हम थोड़ा सा बात करते हैं इनके बारे में कि भाई जैसे अभी आपने youtube को फुल टाइम प्रोफेशन चूज कर लिया है, तो मतलब इसके पीछे रीजन क्या था? मतलब आप जॉब भी तो कर सकते थे,
बिल्कुल भाई, और आई थिंक मैंने इसके बारे में बताया होगा कि नहीं बताया, मुझे याद नहीं है, बट बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल।
चीजें चेंज हो गई भाई, पहले कुछ और था।
तो मुझे याद है जब मैं कॉलेज में ही मुझे इंटरेस्ट था वीडियोस में, फिल्म मेकिंग में बड़ा इंटरेस्ट था।
हम्म
तो कहीं ना कहीं फिर मुझे पता चला कॉलेज में ही कि लाइक हम ऑनलाइन पैसे बना सकते हैं दो तरीकों से, ब्लॉगिंग से जो मुझे पसंद है, जो मुझे अच्छे लगे ब्लॉगिंग, और दूसरा youtube. तो दोनों मोनेटाइज होते हैं गूगल एडसेंस से। Affiliate Marketing के बारे में बिल्कुल नहीं पता था।
हम्म
तो मुझे था कि ना ये कुछ ऐसा है कि जहाँ पे हम अपना दिमाग लगा के अपने इंडिपेंडेंट होकर चीज़ों को कर सकते हैं, कोई बॉस नहीं होगा हमारा। प्लस उस टाइम पे हम हर्ष अग्रवाल को फॉलो करते थे तो बोलते थे कि अपना बॉस खुद बनो, बॉस फ्री लाइफ, वो काफ़ी प्रमोट हाँ काफ़ी प्रमोट करते थे।
हम्म। Be your own boss. हम्म।
तो वो भी मेरे दिमाग में वो चीज़ें बैठ गई थी और मुझे था कि नौकरी नहीं करनी है, कुछ अपना ही करना है। तो वो सारी चीज़ों को मैं लेके सीखने लगा, ब्लॉगिंग सीखने लगा, फिर धीरे धीरे youtube परस्यू कर रहा था। तो जैसे मैंने पहला डॉलर देख लिया था ना अपने डैशबोर्ड में, एडसेंस के अकाउंट में, तो मैंने बोला यार अगर एक डॉलर में कमा सकता हूँ इस टाइम पे इतनी लर्निंग से ना, तो मैं इसको सौ डॉलर भी लेके जा सकता हूँ।
हम्म। हम्म।
तो और मैंने सीखना शुरू किया, फिर धीरे धीरे पता चली चीजें, तो बस वो जर्नी शुरू हुई।
हम्म हम्म।
तो मैंने जॉब के बारे में कभी सोचा ही नहीं।
बिल्कुल, तो
हाँ, शुरू से ही मैंने फुल टाइम इसको ले लिया।
फुल टाइम youtube पे ही अपना काम किया। तो अभी अभी जैसे कि हम बात करें, अभी आप काफी सारी चीजें कर रहे हैं, आपका चैनल है satish k videos, उसके बाद फिर कुछ ब्लॉग्स भी हैं और अभी एक कंपनी भी आपकी वो लिंक टूल बनाया है।
कंपनी नहीं है, टूल हमने बनाया है शैलेश चौधरी के साथ में मिलके।
तो अभी वही आपके कितने एसेट्स हैं, जैसे अभी ब्रांड्स पूछते हैं ना वही स्पॉन्सरशिप के लिए, कितने एसेट्स हैं आपके, तो audience भी जानना चाहती है कि कितने एसेट्स हैं आपके।
हम्म, बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। हम्म। तो देखिए शुरुआत जैसे मैंने ब्लॉगिंग से करी थी, हमारा टेक युक्ति डॉट कॉम जो आज भी चल रहा है, काफ़ी अच्छा चल रहा है।
हम्म हम्म।
लाइक इंडिया में टॉप टेन हिंदी ब्लॉग्स को अगर देखेंगे तो उसमें हमारा टेक युक्ति का भी नाम आता है। तो टेक युक्ति से शुरुआत करी थी, फिर मैंने चैनल बनाया था रिएक्शंस अमंग पीपल, जहाँ पे हम प्रैंक्स करते थे और लोगों से रिएक्शन लेते थे अलग अलग टॉपिक पे। तो वो फिर से वो निश बंद करके फिर हमने दूसरा व्लॉग मैंने करना शुरू कर दिया था, तो Satish k videos था। तो satish k videos को फिर मैंने interview वाला चैनल बना दिया, साथ ही साथ Make Money Online से रिलेटेड चीज़ें शेयर करने लगे।
हम्म
उसी टाइम पे मेरा एक कॉमेडी चैनल था satish kushwaha, एक फिटनेस चैनल था मेरे भाई के साथ में फिटनेस फाइटर्स।
हम्म
तो अभी मैं बाकी सारी चीज़ों को छोड़ के मेरा जो सबसे ज़्यादा फोकस है Satish k videos पे है।
हम्म हम्म।
टेक युक्ति चल रहा है तो वो भी ऑटो पायलट पे है, मैं वहाँ पे नहीं उतना मेरा एफर्ट नहीं होता है, बहुत कम होता है, मान सकते हैं एक परसेंट मान सकते हैं।
हम्म
उसके अलावा लाइक 2019 से मैं स्टॉक मार्केट में इन्वेस्ट कर रहा हूँ कंटिन्यूअसली, तो वो एक मेरे मेरे लिए काफ़ी बढ़िया एसेट है।
हम्म
उसके अलावा Affiliate Marketing के कुछ ऐसे प्रोडक्ट्स हैं जहाँ से मुझे काफ़ी अच्छा खासा रिकरिंग पेमेंट आता है। जैसे अमित भाई ने भी बताया होगा कि बहुत सारे ऐसे Affiliate Marketing के जो प्रोडक्ट्स हैं जो आपको रिकरिंग पेमेंट देते हैं कि लाइक एक बार आपने प्रमोट कर दिया, लाइफ टाइम तक आपको इनकम आता रहेगा थोड़ा बहुत।
प्रोडक्ट्स। हम्म।
तो ऐसे मैं कोशिशें करता हूँ कि ना कुछ ऐसी चीजें मैं बना के जाऊँ, लेगेसी बना के जाऊँ कि लाइक मेरे होने ना होने के बावजूद भी वहां से पैसे आते रहें।
हम्म हम्म।
लाइक क्या होता है कि अब youtube हम कर रहे हैं, अब मेरे जगह पे कोई और आएगा मेरे चैनल पे तो वीडियोस नहीं चलेंगे, है ना।
हम्म।
बट हम कुछ ऐसे इनकम सोर्सेज क्रिएट कर सकते हैं जहाँ पे पैसिवली कुछ पैसे आते रहेंगे, तो जिससे क्या होगा कि मेरी जो आने वाली जनरेशन है उनको भी उससे फायदा मिलेगा।
बेनिफिट रहेगा, फायदा रहेगा।
और कभी बाई चांस मे, मेरी तबीयत खराब हो जाती है या फिर मैं किसी कारणवश में काम नहीं कर सकता तो मेरे पास पैसे की दिक्कत ना आए। तो इन सब चीजों को सोचते हुए मैंने कुछ ऐसे लाइक इनकम सोर्सेज मैंने क्रिएट करने शुरू किए जहां से मुझे लाइक लाइफ टाइम थोड़े बहुत पैसे आते रहेंगे।
हम्म हम्म। अभी कुछ अगर लिस्ट करना चाहो आप तो।
लिस्ट करना चाहेंगे तो जैसे एक बहुत ही शानदार प्रोडक्ट है फाइनेंस में ही जीरोधा, दूसरा Upstox.
हम्म हम्म।
तो मैं Upstox को बहुत ही ज़्यादा प्रमोट करता हूँ। तो वहाँ से अब भी अगर मैं बताना चाहूँ, इनकम के बारे में थोड़ा सा बताना चाहूँ, तो डेली का हज़ार से पंद्रह सौ रुपए हमारा ब्रोकरेज बनता है जब मार्केट जिस दिन रहता है।
हम्म हम्म।
तो एवरेज पकड़े मंथली तो पच्चीस से तीस हज़ार रुपए हमारे वहाँ से बनते हैं फ्री फोकट में, हम कुछ नहीं कर रहे हैं, बिना कुछ किए।
बिना कुछ किए।
तो इससे बेहतर क्या हो सकता है? और अभी तो इनिशियल है, मैंने अभी ज़्यादा समय से प्रमोट नहीं कर रहा हूँ और बहुत ही कम ही एक दो वीडियो में ही मैंने प्रमोट किया है। तो अगर एक्टिवली प्रमोट करूँगा तो ये नंबर बढ़ जाएगा।
हम्म हम्म।
इवन मैं इंडस्ट्री में ऐसे ऐसे लोगों को जानता हूँ जो मंथली करोड़ों कमाते हैं इसी प्रोडक्ट से, अफिलिएट से, जहाँ पे उनको ऐसा नहीं कि टाइम देना है।
बढ़ जाएगा। अफिलिएट से।
जैसे youtube पे तो हमें वीडियोस बनाने होते हैं, हमें कंटेंट बनाना पड़ता है, तभी जाके पैसे आते हैं, फिर ब्रांड्स हमारे साथ आते हैं।
हम्म हम्म।
बट उसमें कैसा है, एक बार आपने प्रमोट कर दिया, लोग उस पर आ गए, लोग ट्रेड कर रहे हैं, तो ब्रोकरेज आपको मिल रहा है, तो ये सीन हो जाता है।
हम्म हम्म। हम्म हम्म। बिल्कुल।
तो एक छोटा सा मैंने वो बता दिया एग्जांपल के लिए, बाकी कुछ चीजें जो इनके ही चैनल पे मिल जाएँगी, जो आप, आप वो, वो वीडियो का लिंक दे देना आप।
बिल्कुल बिल्कुल। Affiliate Marketing की पूरी सीरीज़ है मतलब प्लेलिस्ट है पूरी जाके आप चेकआउट कर सकते हाँ।
हम्म। हाँ, प्लस वो रिकरिंग वाला आप जरूर देखना कि जहाँ से रिकरिंग आपको मिलते हैं ना।
बिल्कुल बिल्कुल।
हाँ, तो कुछ होस्टिंग प्रोग्राम्स है जो मैंने ज्वाइन करे हुए हैं, जहाँ से मुझे पैसे आते हैं।
उस हम्म हमने भी वो वीडियो बनाई जिसमें हमने रिकरिंग प्रोग्राम्स के बारे में बताया।
हम्म।
बहुत सारी आई थिंक तीस से चालीस बताए और ज़्यादा ही बताए थे मैंने।
हाँ, तो सारे नहीं ज्वाइन करने हैं, जो आपके अगर जैसे आप क्रिएटर हो तो आपके निश से रिलेटेड जो भी प्रोग्राम्स हैं ना उनको ही प्रमोट करो तो आपको ज्यादा फायदा होगा। इवन मैंने ग्रो के साथ काम किया, पेटीएम मनी के साथ काम कर रहा हूँ, तो यहाँ से भी काफी अच्छा खासा अपना ब्रोकरेज और वो लाइक पर पर यूजर मिलता है अपने को।
हम्म हम्म। हम्म हम्म। बिल्कुल बिल्कुल। बिल्कुल। अभी अगर हम थोड़ा सा बात करते हैं जैसे कि अ, मैं अभी किसी एक आ, बंदे से मिला था मतलब एक अच्छे खासे नाम है उनका इंडस्ट्री में नाम नहीं लूँगा।
हम्म।
तो उन्होंने बोला कि जैसे मैं मोस्टली लोगों से मिलता हूँ तो सेम इंडस्ट्री के तो लोग बात करते हैं। तो बहुत सारे लोग बोलते हैं Satish ने कुछ ऐसा क्रैक कर लिया जिससे कि उसके चैनल पे काफ़ी सारे व्यूज़ आते हैं और मतलब इंडस्ट्री में नंबर वन चैनल है।
अरे।
है ना? <laughs> तो वो क्या चीज़ क्रैक किया? मतलब आप क्या क्या मानते हो कि चैनल के पीछे सक्सेस का रीजन क्या है?
और भाई क्रैक अगर करता तो मैं तो ऐसे क्रैक करता ना कि मेरे भी 40 मिलियन व्यूज आते हैं हर वीडियो पे, तो ऐसा नहीं है क्रैक मैंने कुछ नहीं किया। बस ये है कि मैं कोशिश ये करता हूँ ना कि हर वीडियो में audience के लिए कुछ वैल्यू हो।
हम्म हम्म।
लाइक मैं वीडियो सिर्फ इसलिए नहीं करता कि इस वीडियो पे व्यूज आ जाएँगे या फिर ये वीडियो कर लेता हूँ मेरे को फायदा हो जाएगा, ऐसे व्यूज आएँगे पैसे बन जाएँगे।
हम्म हम्म।
मैं कोशिश ये करता हूँ कि यू जो जो देख रहे हैं ना उनको क्या फायदा मिलने वाला है।
हम्म। हम्म
एक ये मेरा पर्सपेक्टिव होता है, एक ये मैट्रिक होता है मेरे वीडियोस को बनाने के पीछे। दूसरा होता है कि जो चीजें मैं भी सीख रहा हूँ, मैंने कैसे सीखा है उसको और सिंपल लैंग्वेज में कैसे सिखा सकता हूँ। चाहे हो सकता है जैसे मेरा आईक्यू लेवल जिस लेवल का था मैंने सीखा, तो जो मेरे से लो लेवल आईक्यू के हैं उनको भी सीख मिल जाए, या फिर जो लोग वो करना चाहते हैं उनके लिए वो वीडियो।
हम्म हम्म।
तो मैं ज्यादा इधर उधर नहीं देखता, मैं खुद को देखता हूँ, उस चीज को देखता हूँ कि इसको कैसे सिखा सकते हैं, जो भी टॉपिक मैं पकड़ता हूँ उसको और मैं कैसे यूनिकनेस दे सकता हूँ।
हम्म हम्म हम्म।
अगर ऑलरेडी उसके ऊपर कुछ वीडियोस बने हैं तो मैं कोशिश करता हूँ कि अगर मैं उस पर वीडियो बना रहा हूँ ना तो कुछ अलग से एक्स्ट्रा क्या दे सकता हूँ। तो इस तरीके से मैं थोड़ा बहुत ट्राई करता हूँ।
हम्म
प्लस मार्केट वीडियोस को मार्केट करने का, लाइक थंबनेल पे थोड़ा सा वर्क करता हूँ। लाइक मैं एक एक घंटे कभी कभी सोचता हूँ यार ये थंबनेल वर्क करेगा कि नहीं करेगा, क्योंकि कंटेंट अगर आपने अच्छा बना दिया तो ये भी जरूरी है कि वो कंटेंट को देखने के लिए लोग आए।
हम्म हम्म। हम्म।
अगर आपको बिलीव है कि आपका कंटेंट अच्छा है तो आप उसका थंबनेल इतना अपीलिंग बनाओ कि लोग अगर उस थंबनेल को देख लें तो बिना क्लिक किए जाए ना। तो मेरी कोशिश ये रहती है कि जो हमारा सीटीआर हो शुरुआत में कम से कम दस से लेके पंद्रह के बीच में रहे, पंद्रह परसेंट के बीच में रहे।
बिल्कुल।
लाइक अगर सौ लोगों के फ़ीड में गया तो उसमें से पंद्रह लोगों ने तो क्लिक किया।
हम्म हम्म। क्लिक करना चाहिए।
तो अगर ये रेशियो है दस से पंद्रह के बीच में डे वन को ना तो काफ़ी अच्छा सीटीआर है। और बस यही यही कुछ चीज़ें हैं जो परफॉर्म करती है।
वो वो वीडियो फिर अच्छा परफॉर्म करती है इन लॉन्ग रन।
हाँ तो बस यही चीज़ें हैं कुछ।
बिल्कुल। तो अभी Satish भाई को जो लोग फॉलो करते हैं और वो सब जानते होंगे भाई ने अभी गाड़ी भी खरीदी है रिसेंटली सफारी.
हो गया लगभग आठ आठ महीने हो गया।
Congratulations for that.
Thank thank you भाई।
मैंने तो कंग्रेचुलेट नहीं किया था, मतलब वैसे ऑनलाइन तो किया था, फिजिकली वीडियो में भी कर रहे हैं।
Thank you भाई thank you.
तो काफी कुछ लोग ये समझते हैं कि भाई बंदा ग्रो कर रहा है। बहुत सारे ऐसे लोग भी हैं जिनको मैंने देखा है जो लोग हेट करते हैं कि ये बंदा कैसे आगे निकल गया। तो आप जो आपके haters हैं उनको आप कैसे जवाब देना चाहोगे, मतलब क्या फील करते हो? क्योंकि आप आपने भी कई बार वीडियोस बनाई हैं कि लोग ये बोलते हैं कि यार लोग समझते नहीं है, लोग पता नहीं क्यों हेट कमेंट्स करते हैं।
हम्म।
तो आपका रिएक्शन कैसे रहता है इन haters को लेके?
देखिए कभी कभी क्या होता है जैसे मेरा इंटेंशन किसी चीज़ को लेके गलत नहीं है ना और आप उसको गलत तरीके से समझ के आप ये बोल रहे हो कि इसने ना ये गलत कर दिया तो मुझे थोड़ा सा बुरा लगता है कि यार मेरा तो वो ऐसा इंटेंशन ही नहीं है कि अगर कोई भी चीज़ को लेके अगर आप गलत बोल रहे हो तो।
हम्म।
हालाँकि एक और चीज़ मैं बोलना चाहूँगा जैसे haters कोई नहीं होता है कभी कभी क्या होता है कि हमें कोई चीज़ पसंद है कोई चीज़ नहीं पसंद है तो हमें जो चीज़ पसंद नहीं होती हम उसके बारे में बुराई आसानी से कर देते हैं चाहे उसके अंदर लाख क्वालिटीज हो हमें उसका बस जो बैड बैड फेज है वही दिखेगा नेगेटिव चीज़ ही दिखेगा।
हम्म हम्म। हम्म। वही नेगेटिव पार्ट दिखता है। हम्म।
तो एक और चीज़ मैं बोलना चाहूँगा कि जो haters होते हैं वो भी कभी कभी आपको अपलिफ्ट करने में मदद करते हैं। जैसे एग्जांपल के लिए जब मैं आई थिंक सेवनटीन एटीन का टाइम था तो अगर मैं कुछ खरीदता था जैसे मैंने बाइक खरीदी थी नाइनटीन में तो लोगों ने बोला कि अरे तू बहुत उड़ रहा है तेरा चैनल चल रहा है पैसे कमा रहा है तो बड़ा उड़ रहा है थोड़े पैसे वैसे बचाया कर।
हम्म।
तो मेरे दिमाग में हिट कर गया यार सही बात बोल रहे हैं लोग मैं तो ज्यादा सेविंग्स पे सोच नहीं रहा हूँ मैं तो ये सोच रहा हूँ अभी तो करियर शुरू हुआ आगे देख लेंगे।
हम्म। हम्म। हम्म हम्म।
तो फिर मैंने इन्वेस्टिंग करनी शुरू कर दी थी।
हम्म।
एक और चीज थी कि जैसे मैं तब पचास से पचास से लेके एक हजार पचास हजार से लेके एक लाख रुपए तक मैं अर्न करता था तो लोग बोलते हैं तू इतने ही पैसे कमा रहा है तो तेरे को लग रहा है कि बहुत पैसे छाप रहा है और लोगों को ज्ञान बांट रहा है कि पैसे कैसे कमाए थोड़ा और पैसे कमा तब जाके सिखाना। तो मेरे को ये भी हिट कर गया यार कि बात तो सही बोल रहे हैं कि पचास हजार एक लाख तो कोई बहुत बड़ी बात नहीं इंडस्ट्री में तो करोड़ों लोग कमा रहे हैं।
हम्म।
तो फिर मैंने पैसे पे फोकस किया कि और कैसे मैं नंबर्स इंक्रीज कर सकता हूँ।
हम्म।
तो कहीं ना कहीं अगर हमें हेटर से पॉजिटिव लेना है अगर पॉजिटिव सेगमेंट उठाना है तो किस इस तरीके से हम देख सकते हैं कि यार haters भी हमें कुछ सिखा रहे हैं या फिर एक उसको ना कंस्ट्रक्टिव क्या बोलते हैं कंस्ट्रक्टिव क्रिटिसिज्म के तौर पे लेना चाहिए उसको।
हम्म हम्म। <laughs> बिल्कुल।
देखिए इतना अंग्रेजी हमारा पैदल है कि हम बोल नहीं पा रहे हैं इसको।
<laughs> अंग्रेजी मैटर नहीं करता आज के टाइम में, आदमी सक्सेसफुल है या
तो तो बस समझना चाहिए बिल्कुल। तो वही तो उसको मैं इस तरीके से लेता हूँ और उस चीज को लेके जैसे होता है ना लोग आपके ऊपर कंकड़ मार रहे हैं तो उसको बटोरिए रास्ते में लगाइए उस पर अपना एक टीला खड़ा कर लीजिए ऐसा।
<laughs> ठेला खड़ा कर लीजिए।
तो इस तरीके से मैं यूज़ करता हूँ।
बिल्कुल। और Satish भाई अभी क्या मतलब आपके फ्यूचर प्लान्स क्या हैं? आप क्या मतलब audience को क्या नया मिलने वाला है?
audience को देखो यार, अब क्या होता है ना कि हम जो चीज़ें लाइक पिछले दो तीन सालों से मैं ये बता रहा हूँ youtube करो, ब्लॉगिंग करो, Instagram करो, तो मैं कोशिश ये भी करता हूँ कि जो चीज़ें मैं खुद कर रहा हूँ पहले मेरी, मैं खुद को एक्सपीरियंस कर लूँ उस चीज़ पे, तभी मैं लोगों के साथ शेयर करूँ।
हम्म हम्म।
मेरी ये पहली प्रायोरिटी रहती है। अगर मैं नहीं कर पा रहा हूँ तो जो कोई एक्सपर्ट कर रहा है उस पर उसको लेके आऊँ।
हम्म हम्म। हम्म
तो मेरी कोशिश ये रहती है कि मैं मैं भी कुछ नया करूँ ताकि उसकी कैसे स्टडी लोगों के साथ शेयर कर पाऊँ कि इसमें कितना वक्त लगता है, कितना टाइम दे के हम इस चीज़ को अचीव कर सकते हैं।
हम्म हम्म
और लोगों को ये भी लगता है ना कि यार चलो इसने एक सोर्स बना लिया तो इसके लिए इजी होगा। मैं कोशिश ये करता हूँ कि दूसरे किसी सोर्स का मैं फ़ायदा ना उठाते हुए मैं उसको खड़ा करूँ। जैसे मान लीजिए जो टूल की बात कर रहे थे ना, मैंने ज़्यादा प्रमोट नहीं किया है।
हम्म हम्म। हम्म।
मैं बस ये फिगर आउट कर रहा हूँ कि अगर कोई नया बंदा उसको करेगा, कितना वक्त लगेगा, क्या क्या दिक्कतें आएँगी। जैसे अभी मेरा मर्चेंडाइज शुरू हो रहा है, बट कहीं भी मैंने मार्केटिंग नहीं करी है, सारा खेल बैकएंड में चल रहा है।
हम्म। हम्म।
जो अपना मचाते रहो डॉट कॉम है, किसी को नहीं मालूम है, हार्डली जो मेरे एकदम करीबी होंगे उनको ही मालूम है।
अभी तो मालूम रह गया सबको।
अब अब बता रहे हैं ना, तो वही मैं कह रहा हूँ।
अब तो हाँ।
तो कुछ ऐसी चीजें हैं ना कि मैं चाहता हूँ कि लोग ये ना बोले ना अरे ठीक है इसने एक youtube चैनल खोल खड़ा कर लिया, फिर उसके बाद से बाकी सारी चीजें तो हो ही जाती हैं। तो मैं केस स्टडी देना है अगर मुझे, तो इंडिपेंडेंट मैं चीजों को चाहता हूँ बनाना।
हम्म। हम्म।
हाँ, लॉन्च होने के बाद फिर मैं तो बताऊंगा लोगों को कि क्या क्या दिक्कतें होती है, क्या नहीं होती है। तो एक तो अपना मर्चेंडाइज हम शुरू कर रहे हैं, एक हमने टूल जो लॉन्च किया है उसके बारे में कैसे स्टडी देंगे हम। फिर अभी हम एक ऐप पे काम कर रहे हैं कुछ को फाउंडर्स के साथ में मिलके, तो एक ऐप भी आएगा।
हम्म हम्म। हम्म
तो कोशिश मेरी है कि धीरे धीरे लेगेसी की तरफ बढ़ो, लेगेसी बनाओ।
लेगेसी बनाओ।
और क्योंकि अभी जो हम जितना सोचते थे, जैसे मैं, मेरी जो सोच थी पच्चीस हजार रुपये कमाने हैं, चाहे जॉब करूँ चाहे कुछ भी करके मैं पच्चीस हजार कमा लूँ तो मैं सक्सेसफुल हूँ।
हम्म। हम्म।
तो मैं जॉब तो करने का माइंडसेट था ही नहीं, तो मैंने जो चीजें करी तो पच्चीस हजार कमाने लगा, फिर पचास हजार कमाने लगा।
बिल्कुल।
तो ऐसा था कि जो हम जितना हम चाहते थे उतना करने लगे, तो फिर यही था कि यार नेक्स्ट क्या, अब नेक्स्ट क्या करें, तो वही था अपग्रेड करो खुद को।
हम्म।
तो अभी जो बारी यही है कि अब लेगेसी क्रिएट करनी, कुछ ऐसे प्रोडक्ट्स बनाओ जो लाइफ टाइम सस्टेन करे और वैल्यू एडिशन लोगों, तभी आप पैसे कमा पाओगे ना, क्योंकि कोई भी चीज अगर सक्सेसफुली आप देख रहे हो आपके अराउंड, तो उसने लोगों के लाइफ में वैल्यू ऐड करा है तभी सक्सेसफुल है ना।
वैल्यू एडिशन करे लोगों की लाइफ में। हम्म बिल्कुल।
तो इसी तरीके से मैं अभी यही अप्रोच है इस तरीके से।
बिल, बिल्कुल बिल्कुल। अभी काफी टाइम से आपने देखा होगा Satish भाई के चैनल पे काफी अब हर चीज का जो लेवल है वो अपग्रेड हो गया है। वीडियो क्वालिटी बहुत ज्यादा इंप्रूव हो गई है। If we compare तीन साल पहले कंपेयर करें तो आज के टाइम में काफी इक्विपमेंट्स महंगे महंगे इक्विपमेंट्स खरीदे जा रहे हैं और अपग्रेड लाइक करते जा रहे हैं। तो अब उसी हिसाब से भाई की सक्सेस भी बढ़ती जा रही है। तो अभी भाई मैं कुछ टिप्स आपसे लेना चाहूंगा, मतलब मेरे लिए भी audience के लिए भी, कि youtube पे कैसे हम और सक्सेसफुल हो सकते हैं, मतलब कैसे वीडियोस को हम और अच्छे लेवल पे प्रेजेंट कर सकते हैं, व्यूज ज्यादा बढ़ा सकते हैं।
भाई देखो, जैसे मैं शुरू से ही कोलैबोरेशन पे मैं ज़्यादा बिलीव करता हूँ, कोलैबोरेशंस में करते आ रहा हूँ और जो लोगों, कुछ लोगों से भी मैं सीखता रहता हूँ।
हम्म हम्म।
कभी भी ऐसा अपने अंदर ईगो ये नहीं रखना चाहिए कि सामने से वो बात करेगा तो ही मैं उससे बात करूंगा, मैं तो उससे बड़ा हूँ, मैं क्यों बात करूँ। तो ऐसा नहीं, अगर कनेक्शंस बनाओ, जितने कनेक्शंस बन सकते हैं, आप नेटवर्किंग करो और साथ ही साथ अगर आप क्रिएटर और youtuber हो तो आपको ना जो आपकी audience है ना उस, उसको देखना पड़ेगा उनको क्या चाहिए, वो क्या ढूंढ रहे हैं, किस वजह से परेशान है, तो आप उनके बीच में जाने की कोशिश करिए।
हम्म हम्म हम्म।
कम्युनिटी एक बनाइए, या तो फेसबुक ग्रुप बनाइए जहाँ पे लोगों को कनेक्ट करिए, लाइव जाइए, इंटरेक्ट करिए उनसे कि उनको क्या समस्या आ रही है।
हम्म
कभी कभी क्वेश्चंस पूछ दिया करिए, कम्युनिटी टैब होता है उसका इस्तेमाल करिए, स्टोरीज होती हैं, कमेंट्स का रिप्लाई करके उनसे जानने की कोशिश करिए कि वो क्या कर रहे हैं।
हम्म हम्म।
तो जितना ही हम वैल्यू ऐड करेंगे, जितना ही हम उनको जानने की कोशिश करेंगे अपनी audience को, तभी हम उनसे कनेक्ट कर पाएंगे। तभी जो हम कंटेंट लेके आएंगे तो लोग उसको सराहेंगे, लोग उसकी तारीफ करेंगे, क्योंकि उन किसी को कोई मतलब नहीं है आप अपने लाइफ में क्या कर रहे हो जब तक उनके लाइफ में कुछ नहीं हो रहा है।
बिल्कुल। कुछ नहीं हो रहा वो।
तो आपको ये करना पड़ेगा कि जो लोग देख रहे हैं ना उनकी लाइफ में कैसे वैल्यू ऐड करोगे।
बिल्कुल, तो वैल्यू एडिशन आप कर सकते हो और तभी आप सक्सेसफुल होगे, तभी आप आगे बढ़ोगे।
हम्म
तो अब थोड़ा सा हम बात करते हैं भाई, जैसे आप हर महीने पैसे कमाते तो हो, बचाते भी हो।
बिल्कुल बिल्कुल
अब बचाने के साथ साथ आप क्या लाइक किस में इन्वेस्ट करते हो, लाइक म्यूचुअल फंड, क्या क्या आपके investing strategies क्या है?
बिल्कुल भाई, मैं बताना शुरुआत मैंने म्यूचुअल फंड से करी थी इन्वेस्ट करने का।
हम्म हम्म।
फिलहाल जैसे लोग जैसे डिप्लोमेटिक हो गए आंसर देते हैं कि पहले अपने पे इन्वेस्ट करो, फिर जो तुम्हारा बिजनेस आ रहा है उसमें थोड़ा बहुत इन्वेस्ट करो, तो ये सारी चीजें सबको पता है, मैं इस पे नहीं आ रहा हूँ, सीधा बोल रहा हूँ।
हम्म।
म्यूचुअल फंड में मैंने शुरू किया, फिर स्टॉक्स को पढ़ना शुरू किया, स्टॉक्स में करने मैंने शुरू कर दिए। म्यूचुअल फंड में मेरी आज भी एसआईपी चलती है जो, जो मैंने शुरू किया था, तो थोड़ा इंक्रीज कर दिया जो अमाउंट था, पाँच हज़ार से शुरू करके धीरे धीरे मैंने बढ़ा दिया उसको।
हम्म हम्म।
स्टॉक्स में मैंने डाले हैं। इसके अलावा कुछ मैंने ऐसे प्रॉपर्टीज भी मैंने खरीदी हैं। फिर अपना मुंबई में जो हमने घर लिया था तो उसको तो हम घर की तरह ट्रीट कर रहे हैं, ऐसा नहीं कि वो इन्वेस्टमेंट है, ऐसा कुछ नहीं है, वो एक घर हमें लेना था मुंबई में तो हमने वो घर लिया था।
हम्म। हम्म हम्म।
इसके अलावा कुछ सपने भी पूरे होते हैं, कुछ सपने भी होते हैं, शौक भी होते हैं। तो जैसे, और मैं क्या करता हूँ ना, जो मेरे सपने होते हैं ना उसको मैं नीड में जो मेरे सपने होते हैं उनको नीड में कन्वर्ट करता हूँ। जैसे मान लो मेरे को ना गाड़ियों का बड़ा शौक था शुरू से ही, तो मैंने पहले बाइक ली, फिर मैंने सोचा कि यार बाइक में मतलब मेरी टीम बढ़ गई तो अभी बाइक पे तो जा नहीं सकते, तो मैंने एक कार खरीदी।
हम्म। बिल्कुल।
तो वही है कि उसको नीड बना लो, जो भी आपको चाहिए ना उसको नीड बना लो, फिर वो आसानी से आप पालोगे।
सही बात।
मेरा भी कभी शौक होता था कि यार मैं भी फाइव डी से ही शूट करूंगा, बट आज नीड हो गई है भाई, अब धीरे धीरे आपको क्वालिटी अपग्रेड करनी है तो फाइव डी लेके आना पड़ेगा।
हम्म। हम्म। बिल्कुल।
तो वही है कि आप जो भी आपके सपने हैं ना, अपने आप को ऐसे लेवल पे ले जाओ कि वो एक दिन आपकी नीड हो जाए, तो वो इजीली पूरा हो जाएगी।
हम्म। हम्म।
तो वही था कि मैंने शौक भी पूरे करे हैं तो, तो इन्वेस्ट भी हमने करे, थोड़ा खर्च भी किया, तो वैसे बैलेंस लेके मैं चल रहा हूँ। ऐसा ना हो कि सिर्फ बचाने के चक्कर में आप लाइफ ही इंजॉय ना कर पाओ।
बिल्कुल बिल्कुल।
तो जो चीजें पसंद है वो भी करो, बस वही स्मार्ट तरीके से।
हम्म।
एक, एक रूल मैंने मैं फॉलो करता हूँ फाइनेंस में, फिफ्टी थर्टी ट्वेंटी का रूल।
हम्म हम्म।
तो हालाँकि मैं फॉलो करता हूँ ट्वेंटी थर्टी फिफ्टी मतलब ट्वेंटी परसेंट मेरा खर्च होता है तीस परसेंट मेरा लग्जरी पे जाता है पचास परसेंट इन्वेस्ट होता है ऐसे।
क्या बात है मतलब <laughs> अपने ही रूल भाई ने बनाए और वो काम कर रहे हैं।
ये मतलब मेरा रूल नहीं है फाइनेंस का रूल है फिफ्टी थर्टी ट्वेंटी की लाइक फिफ्टी परसेंट आप अपने बेसिक नीड्स पे खर्च करो थर्टी परसेंट लग्जरी पे ट्वेंटी परसेंट इन्वेस्ट करो। मैंने इसको उल्टा कर दिया।
उल्टा कर दिया। बाकी कौन सी ऐप आप यूज़ करते हैं इन्वेस्टिंग के लिए?
इन्वेस्टिंग के लिए भाई मैं डीमैट अकाउंट तो हर एक ऐप पे है तो ज़्यादातर मैं जो यूज़ करता हूँ ग्रो करता हूँ Upstox करता हूँ और पेटीएम मनी करता हूँ।
हम्म हम्म। काफ़ी सही है पोर्टफोलियो भी काफ़ी तगड़ा है। खैर मैंने तो ऐसे बोल के नहीं देखा कि भाई दिखाओ बट I know क्योंकि थोड़ा चीप लग जाता है ना ऐसे किसी से पूछना कि भाई तुम कितना कमा रहे हो जरा दिखा दो कितना तुमने इन्वेस्ट किया दिखा दो अच्छा नहीं लगता है। तो बाकी काफ़ी कुछ आप सबने भी भाई की वीडियो से सीखा होगा और अभी इसमें वीडियो में भी काफ़ी कुछ भाई ने बताया काफ़ी वैल्यूबल इंसाइट्स दिए आपको अपने बारे में।
Thank you
तो अभी थोड़ा सा हम बात करते हैं ऐसे उस क्वेश्चन की जो लोग काफ़ी लोग <laughs> सर्च करते रहते हैं इधर उधर की Satish भाई मंथली कितना पैसा कमा लेते हैं। मतलब ऐसे वीडियोस में तो भाई सबकी अर्निंग्स दिखाते हैं कि ये इसने इतना किया उसकी इंस्पिरेशनल जर्नी उसकी मोटिवेशनल जर्नी। बट अभी एक्चुअली में Satish भाई अगर हम आपसे पूछे तो मंथली आप कितना कमा ले रहे हैं?
भाई ऐसा नहीं है कि मैंने अपना नहीं दिखाया मैंने अपना भी दिखाया हुआ है बीच बीच में मैं बताता रहता हूँ लोगों को ताकि उनको भी लगे कि हाँ यार ये सिर्फ़ हवा में बातें नहीं कर रहा है इसने ये भी थोड़े बहुत पैसे कमा रहा है तभी ये चीज़ें बता रहा है।
हम्म हम्म। हम्म हम्म।
तो जैसा कि मैंने आपको पहले ही बताया कि जो चीज़ें मैं खुद एक्सपीरियंस करता हूँ पहले मैं कर लेता हूँ फिर जाके लोगों के सामने शेयर करता हूँ ताकि मेरे को फुल कॉन्फिडेंस हो उस चीज़ पे बताने से पहले।
हम्म हम्म।
तो हालाँकि अगर रेवेन्यू की बात करें अमित भाई तो अभी जैसे जो अपना मतलब youtube से जो अपना रेवेन्यू आ जाता है कभी फोर से फाइव थाउज़ेंड डॉलर के बीच में रहता है और फिर ब्रांड्स वगैरह मिला के टोटल हमारे और प्लस अफिलिएट टेन के डॉलर्स तक मोटा मोटी पकड़ लो आप।
हम्म हम्म। तो अपन इसको कह सकते हैं।
रेवेन्यू अभी टीम है अपनी सबको सैलरी वगैरह देना पड़ता है खर्चे हैं हाँ बिल्कुल।
हम्म मतलब खर्चा भी होता है राइट तो अभी वो जो सोर्सेज है कि हम बात करें जो रेवेन्यू सोर्सेज है वो आपने बता ही दिया कि इसमें आप यहाँ यहाँ से कमाते हो।
हाँ।
बाकी अभी लास्ट वर्ड्स हम लेना चाहेंगे audience के लिए जो लोग आपको देख रही है क्योंकि हमारे चैनल पे काफी टाइम हो गया आप इतने दिनों बाद आए हमारे चैनल पे तो हमारे लिए भी सौभाग्य की बात है भाई है ना इतना काफी पॉपुलर हो गया इंडिया में।
एंड रियली thank you भाई कि आपने मुझे बुलाया। अरे भाई।
तो बाकी अब क्या रहेंगे आपके लास्ट वर्ड हमारी audience के लिए जो लोग अपनी लाइफ में ऑनलाइन कुछ करना चाहते हैं आप एक इंस्पिरेशन हो उन सबके लिए।
नहीं लोग जो इंस्पिरेशन मानते हैं उनको मेरा दिल से लाइक नमस्कार और मैं क्या बोल सकता हूँ कि मैं खुद लोगों से सीखता हूँ तो मेरे तरफ़ से ये रहेगा कि आप जैसे मैं सीखता हूँ लोगों से आप भी सीखने की कोशिश करो नेटवर्किंग बिल्ड करो सबसे बड़ी बात जो मैंने जहाँ से सीखा है कि like your network is your net worth है ना?
हम्म हम्म।
ये है। बुक्स अगर नहीं पढ़ते तो बुक्स पढ़ना शुरू कर दो। और लाइफ में अगर आप छोटा सोच रहे हो तो बड़ा सोचना शुरू कर दो क्योंकि कोई भी चीज़ शुरू होती है सोच से शुरू होती है। अगर आपने सोच ही छोटी रखी है ना तो आप अपने आप को लिमिट कर रहे हो तो लिमिट नहीं करना है। हम जितना बड़ा सोचेंगे उतना बड़ा अचीव कर सकते हैं। और एक होता है अंदर से फर्म बिलीफ के साथ सोचना है कि यार नहीं मैं ये कर सकता हूँ।
हम्म हम्म।
तब जाके वो चीज़ें होनी शुरू होंगी और आप अपने आप को ना अपग्रेड करते रहो हमेशा।
ऐसा नहीं कि आप अगर आप कहीं पहुँच गए तो आप अपने आप को बोल रहे हो यार मैं ही बादशाह हूँ, मैं ही सब कुछ हूँ, तो वो ऐसा नहीं करना है, आपको आगे बढ़ते रहना है। उसके बाद नेक्स्ट आपको व्हाट नेक्स्ट वाला चीज़ आपको लेके आना पड़ेगा अपने अपने साथ और प्लानिंग के साथ चीज़ों को करो, एग्जीक्यूट करो, जो भी चीज़ें सीख रहे हो इम्प्लीमेंट करो, चीज़ें होएँगी। ऐसा नहीं है कि लोग हवा में बातें करते हैं।
बिल्कुल।
जो लोग जिन लोग जिन लोगों को भी आप फॉलो करते रहोगे ना, उन लोगों ने कुछ अचीव किया तभी आपको कुछ सिखा रहे हैं।
हम्म।
तो वो जो सिखा रहे हैं ना उसको फॉलो करना है, उसको अपने लाइफ में उतारना है। क्योंकि अच्छी बातें सबको पता है अमित भाई, सबको पता है कि सुबह उठने से अच्छा होता है, जिम करना चाहिए, अच्छा खाना खाना चाहिए, सबको पता है, लेकिन हर कोई कहाँ फॉलो करता है।
बिल्कुल बिल्कुल। बिल्कुल।
जो, जो फॉलो करेगा वो वो कर पाएगा।
बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। मैं सतीश भाई को कब से फॉलो कर रहा हूँ भाई, मतलब हम सब 2016-17 से कनेक्टेड है, तो मैंने ग्रो होते हुए देखा है, मतलब आई नो रियली, मतलब कि मैं हर चीज हर दिन मैं मतलब क्या बोलते हैं, मैं किसी को देखूँ ना देखूँ, बट सतीश भाई इवन एआई भी रिकमेंड करता है मुझे सब जगह कि भाई तुम एक बार दर्शन कर लो।
अरे भाई कनेक्टेड है भाई। अरे thank you भाई। अरे youtube की तो बहुत कृपा है भाई, youtube को तो नमस्कार है एकदम।
<laughs> बिल्कुल। तो आई होप आप सतीश भाई की वीडियोस से कुछ सीखते होंगे, इस वीडियो से भी आपको बहुत सारे इंसाइट्स मिले होंगे, कुछ आपने जाना होगा, समझा होगा, सीखा होगा। बाकी भाई का भी चैनल है, जो लोग नहीं जानते जाके चेकआउट कर लो।
प्लीज़ भाई सब्सक्राइब करो, वन मिलियन होने वाले हैं।
सतीश Satish के वीडियो वन मिलियन पहुंचा दो और हमारे पे भी कृपा बरसा दो।
Thank you.
थोड़े बहुत जो लोग नए लोग हैं सब्सक्राइब कर दो चैनल को और बेल आइकन को भी प्रेस कर दो।
बिल्कुल भाई,
बाकी थैंक यू सतीश भाई आपका इतना प्रेशियस टाइम देने के लिए मुझे और अ, इतने इंसाइटफुल नॉलेज हमारी audience को देने के लिए।
thank you, thank you so much भाई। नहीं भाई
बाकी जिन लोगों को वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करिए, जो लोग चैनल पे पहली बार आए हैं चैनल को सब्सक्राइब करिए, बेल आइकन को भी प्रेस करिए। कुछ कहना है, कुछ पूछना है, कुछ भी बातचीत करनी है, वीडियो कैसी लगी कमेंट सेक्शन में लिख डालो, और सतीश भाई की वीडियोस कैसे लगती हैं वही लिख डालो वीडियोस में, है ना। तो बाकी थोड़ा हमको पता चलेगा कि हम मेरे चैनल पे भी सतीश भाई की कितनी audience है, जो लोग सतीश भाई के चैनल को भी मचाते रहो, मचाते रहो, है ना, भर दो एकदम, मचाते रहो, लिख देना का कमेंट में।
बिल्कुल मचा मचाते रहो से भर दो, मचाते रहो से भर दो भाई।
चलिए दोस्तों, इंस्पिरेशनल वीडियोस की ऐसी और सीरीज हमारे चैनल पे भी है, सतीश भाई के चैनल पे भी जाके चेकआउट करते रहना। Instagram पे आप सब फॉलो कर सकते हो, डिस्क्रिप्शन में सभी लिंक्स हैं। चलिए दोस्तों, मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में। तब तक आप यूं ही हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए, दिल्ली रहिए, गाजियाबाद रहिए, आबाद रहिए, जिंदाबाद रहिए। टेक केयर, गुड बाय।
क्या बात है, अमेजिंग।